नमस्ते प्रियजनों, RightView Astro चैनल पर आपका स्वागत है। थंबनेल में मैंने जो लिखा है ये वीडियो सिर्फ तुला राशि वाले ही देखें, वो ऐसे ही नहीं लिखा है। इस वीडियो में तुला राशि वालों के लिए रिश्तों को लेकर खास बातें मैं बताने वाला हूं। मतलब आपकी राशि अनुसार आपको कौन से लोगों से लाभ होगा, कौन से लोग आपके लिए अच्छे साबित होंगे, किससे मित्रता करनी चाहिए, किसकी बात माननी चाहिए, कौन सी राशि के लोगों से दो हाथ दूरी बना के रखना है, ऐसी बातें। हमारे जीवन में रिश्ते कितने महत्वपूर्ण हैं ये आप जानते ही हैं। रिश्ते बनाए रखने के लिए आपकी कोशिशें भी चलती रहती है, क्योंकि चाहे न चाहे लोगों के संपर्क में हमें रहना ही पड़ता है। कुछ अनचाहे लोगों से भी हमारा पाला पड़ता ही रहता है। इसमें कुछ लोग हमारे लिए अच्छे भी होते हैं तो कुछ लोग हमें परेशान करते हैं। ऐसे में कौन से लोगों से हमें किस हद तक करीबी बढ़ानी है, कौन से लोगों से दूरी बना के रखनी है, मेरा मतलब कौन से लोगों से सतर्क रहना है, इसे राशि के आधार से हम समझ सकते हैं। इसमें कुछ नेचुरल रिश्ते होते हैं जैसे माता पिता, भाई बहन, संतान वगैरह। लेकिन कुछ रिश्ते हम बनाते हैं, कुछ रिश्ते अपने आप बनते रहते हैं। इसमें हमारे दोस्त, जीवन साथी, लव पार्टनर, ऑफिस में बॉस, अपने कार्य क्षेत्र पर के सहकर्मी वगैरह, अड़ोस पड़ोस के लोग भी होते हैं। सभी का व्यवहार आपके साथ कैसा रहता है, क्या सभी आपके हिसाब से सही होते हैं? नहीं ना, क्योंकि आपकी राशि अनुसार आपका स्वभाव, आपकी विचारधारा और सामने वाले के व्यवहार में अंतर होता है। ज्योतिष में बारह राशियों के अलग-अलग स्वभाव दर्शाए हैं। कौन सी राशियां आपके लिए सही है, मतलब आपकी तुला राशि के स्वभाव को मैच करती है, यही इस वीडियो द्वारा आप जान सकते हैं। इससे आपको लोगों को पहचानने में मदद हो सकती है। वैसे भी लोगों को पहचानने में, परखने में आप माहिर हैं। लोगों को परखने की तो आपकी खास आदत है। सामने वाले के प्लस माइनस पॉइंट आप बखूबी जानते हैं। आपकी एक खासियत है कि आपको सही गलत की पहचान होती है। आप जन्मतः पारखी नज़र के हैं। वो कहते हैं ना, स्टैंडर्ड, मिडिल पॉइंट आपको अच्छे से पता होता है, क्योंकि आप नेचुरली बुद्धिमान हैं। समाज में चल रहे हर बात की आप जानकारी रखते हैं। आधुनिकतावादी होने के साथ आप शौकीन मिजाज के हैं। आप खुश रहना और खुशियां बांटना पसंद करते हैं। लेकिन फिर भी कुछ लोग तो ऐसे होते ही हैं जिन्हें आपका ये अंदाज पसंद नहीं आता। आपके शत्रुओं में आपसे जलने वाले लोग, आपके द्वेष करने वाले लोग ज़्यादा होते हैं। फिर भी लड़ाई झगड़े करना आपको बिल्कुल पसंद नहीं। आप कभी भी किसी से दुश्मनी नहीं लेते, किसी का दिल नहीं दुखाते, सामने वाले की भावनाओं की कदर करते हैं, सभी का सम्मान बनाए रखते हैं। बिल्कुल अनचाहे रिश्ते भी आप संभालते रहते हैं। जो जैसा है उसके हिसाब से आप उससे व्यवहार करते हैं। जो लोग आपको पसंद नहीं आते उनसे कैसे दूरी बना के रखनी है ये भी आपको अच्छे से आता है। इसके साथ ही आपकी अपनी स्वतंत्र विचारधारा है। कोई कुछ भी कहे आप अपने तत्वों अनुसार ही चलते हैं।
सुनेंगे सबकी, करेंगे मन की, ये तो आपका खास मूल मंत्र है, लेकिन आपकी यही बात आपके संपर्क में रहने वालों को खटकती है। आपकी इसी आदत से कुछ लोग आपसे नाराज रहते हैं। आप कितने भी अच्छे से व्यवहार रखो, कुछ लोग आपको बदनाम करने में लगे ही रहते हैं। अगर आप अपने जीवन पर एक नज़र डालेंगे तो आपको पता चलेगा रिश्तों को लेकर ऐसे ही आपकी जीवन कहानी है। इसलिए आगे की जानकारी आपके लिए खास है, महत्वपूर्ण है। आपके जैसे ही सभी राशि के लोगों में भी कुछ खासियत और कुछ कमियां रहती है। ऐसे में आपके लिए हर रिश्ते के हिसाब से, मतलब किसके साथ दोस्ती करनी है, किससे दूरी बना के रखनी है, जीवन साथी किसे चुनना है, किसके साथ आप खुश रहेंगे, बिजनेस में पार्टनरशिप किससे करनी है, कौन से लोगों से संभल के रहना है, यही बात राशि अनुसार मैं बताने वाला हूं। इससे लोगों को परखने में आपको और आसानी होगी। सबसे पहले आपके फायदे की बात करते हैं। आपके लिए सिंह राशि के लोग सबसे अधिक अच्छे हैं। भले ही ये आपके शत्रु ग्रह की राशि हो, लेकिन आपको सिंह राशि के लोगों से लाभ होगा। सिंह राशि वालों के साथ व्यवहार में आपका फायदा होगा। किसी भी मुसीबत में सिंह राशि वाले आपके साथ रहेंगे, आप पर कभी आंच नहीं आने देंगे। सिंह राशि वालों से आप मित्रता बढ़ा सकते हैं। कुंभ राशि वालों से आपकी ज्यादा करीबी हो सकती है। कुंभ राशि के लोग आपको बहुत पसंद आएंगे। ये राशि आपके प्रेम संबंधों के लिए बहुत अच्छी है। कुंभ राशि के लव पार्टनर के साथ आपकी बहुत अच्छी जमेगी। कुंभ राशि के लोग आपके सुख दुख के साथी है। आपको और आपकी भावनाओं को समझने वाले लोग कुंभ राशि के होते हैं। कुंभ राशि के लोगों के साथ रहने से आपकी खुशियां दुगनी होगी। मिथुन राशि वाले वरिष्ठ लोगों से आपको सही मार्गदर्शन प्राप्त होगा। आपके किसी भी महत्वपूर्ण डिसीजन में मिथुन राशि वालों के सम्मति की मुहर लगना आवश्यक है। मिथुन राशि वाले आपके ध्येय प्राप्ति में आपकी मदद कर सकते हैं। आपके सपने पूर्ण करने के लिए मिथुन राशि वाले वरिष्ठों से आपको सलाह लेनी चाहिए। ये लोग आपको गलतियों से बचा सकते हैं। मिथुन राशि वाले आपके लिए सारथी की भूमिका निभाएंगे। अब जीवन की सबसे महत्वपूर्ण बात करते हैं, विवाह, जो हमारे जीवन का टर्निंग पॉइंट होता है। जीवन साथी के रूप में आपके लिए यही दो राशियां कुंभ और मिथुन बहुत अच्छी है। इनके साथ आपका दाम्पत्य जीवन एक आदर्श बन सकता है। अगर आपको कुंभ या मिथुन राशि का जीवन साथी मिला तो आप भाग्यशाली रहेंगे। सिंह राशि वालों के साथ आप थोड़ा असहज महसूस करोगे, लेकिन जीवन साथी के लिए एक और राशि अच्छी रहेगी, मेष राशि। मेष राशि के साथ दाम्पत्य जीवन में आपका तालमेल बना रहेगा। दोनों एक दूसरे की खासियत और कमियों को समझते हुए बहुत अच्छे से रिश्ता निभा सकते हैं। मेष राशि और तुला राशि में एक दूसरे के प्रति आकर्षण ज्यादा रहता है। दोनों को एक दूसरे की आवश्यकता रहती है।
व्यावसायिक पार्टनर की बात करें तो आपको धनु, मेष और सिंह राशि वालों के साथ पार्टनरशिप करनी चाहिए। धनु राशि वाले आपकी सुन के चलेंगे तो सिंह राशि वालों से आपको लाभ होगा। मेष राशि वालों के साथ आपकी पार्टनरशिप ज़्यादा सही होगी, कुछ कम ना कुछ ज़्यादा, दोनों एक दूसरे को अच्छे से एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी आपके जैसे तुला राशि वालों के साथ आपके रिश्ते ठीक ठाक रहेंगे, कोई खास प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन वृश्चिक राशि वाले लोग आपको जरा भी पसंद नहीं करेंगे। मकर राशि वालों से भी आपके रिश्ते सामान्यतः अच्छे ही रहेंगे। मकर राशि वाले आपकी चिंता का विषय रहेंगे। कर्क राशि वाले लोगों को आप पसंद नहीं करोगे। कर्क राशि वाले लोगों का बात बात पर रूठना आपको बिल्कुल पसंद नहीं। वैसे ये चारों राशियां तुला, वृश्चिक, मकर और कर्क, इनसे आपको कोई खास परेशानी वाली बात नहीं है। ऐसे रिश्ते निभाने में आप माहिर हैं। बाकी बची तीन राशियों से आपको सावधान रहना है, मीन, वृषभ और कन्या। इसमें मीन राशि वाले आपके लिए एक समस्या जैसे रहेंगे, आपको बार-बार परेशान करते रहेंगे। मीन राशि वालों के साथ आपका कुछ न कुछ खटका बना ही रहेगा। मीन राशि वालों के कारण आपको ना चाहते हुए भी बहुत बातों में एडजस्ट करना होगा। आखिर में आप इनसे परेशान हो जाएंगे। इन्हें आपका शौक, आपकी खुशियां मनाने का तरीका बिल्कुल पसंद नहीं होगा। इसके बाद दूसरी वृषभ राशि। वृषभ राशि के लोग आपके साथ बहुत मीठी मीठी बातें करके आपसे दोस्ती बढ़ा सकते हैं, लेकिन कभी ना कभी ये लोग आपको बड़ी मुसीबत में डालेंगे, आपके साथ धोखा कर सकते हैं। ये वही लोग हैं जो आपसे जलते हैं, आपसे द्वेष भाव रखते हैं, लेकिन आपके सामने ये लोग कभी दिखाएंगे नहीं। वृषभ राशि वाले पीठ पीछे आपकी बदनामी जरूर करेंगे। और आखिरी राशि है कन्या। कन्या राशि वाले आपके लिए छिपे शत्रु जैसे हैं। ये लोग आपको लूटने वाले हैं, आपका फायदा उठाने वाले हैं। इनके लिए आपको खर्चा करना होगा, बार-बार इनकी सहायता करनी होगी। इनके लिए आप कितना भी कुछ भी करो, कन्या राशि वाले कभी आपसे खुश नहीं होंगे। इन्हें खुश रखने के लिए आपको कुछ ना कुछ करते ही रहना होगा। और ख़ास बात यह है कि इसके बदले में आप इनसे कोई उम्मीद भी नहीं कर सकते। इस तरह से सभी बारह राशि के लोगों को लेकर रिश्तों का भेद आप जान चुके हैं। लेकिन ऐसे राशि के आधार पर रिश्ते परखने के लिए आपकी जन्म राशि अनुसार सामने वाले की जन्म राशि आपको पता होनी चाहिए। लेकिन अगर आपको अपनी जन्म राशि पता नहीं है, तब आप अपनी नाम राशि और सामने वाले की भी नाम राशि जानकर लोगों को परख सकते हैं और उस हिसाब से अपने रिश्ते संभाल सकते हैं। आपकी तुला राशि वालों के लिए ज्योतिष अनुसार और भी जानकारी मैं देता रहता हूं। ऐसे ही और भी खास बातें जानने के लिए मेरे चैनल पर बने रहिए। फिर मिलेंगे, अभी के लिए इतना ही। RightView Astro चैनल देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। धन्यवाद।